नमस्कार मित्रों, अभिनंदन है आप सभी का। जी हाँ, बालविकास के वृद्धि को लेकर के अब तक जो एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं और जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं वृद्धि को लेकर के मित्रों, जी हाँ, तो वहाँ से सबसे अहम और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस एवं उनके फैक्टों को लेकर के टुडे की वीडियो रहेगी मित्रों। और मैं पूर्ण विश्वास दिलाता हूं आपको कि इस वीडियो के पश्चात वृद्धि से संबंधित एक भी प्रश्न आपका गलत नहीं होगा। जी हाँ मित्रों, तो वीडियो को आरंभ करते हैं। तो सबसे पहले हम वृद्धि को समझते हैं, वृद्धि क्या होती है। तो वृद्धि से हमारा तात्पर्य होता है, या हम कह सकते हैं कि वृद्धि शब्द का जो प्रयोग है वो शरीर व उसके अंगों के भार और आकार में वृद्धि के लिए किया जा सकता है। जैसे हम कह सकते हैं कि यदि किसी बालक की लंबाई बढ़ रही है तो वह वृद्धि को डिनोट करती है, यदि उसका भार बढ़ रहा है तो वह भी वृद्धि के अंतर्गत ही आएगी। यानी कि वृद्धि को मापा और तौला जा सकता है। तो ध्यान रखना है, वृद्धि का जो प्रयोग किया जाता है शब्द का, वो शारीरिक रूप से अंगों के भार, वजन, लंबाई, आकार आदि के परिवर्तन के लिए किया जाता है। और वृद्धि को लेकर के जो सर्वाधिक एग्जाम में जो अब तक के फैक्चुअल जो प्रश्न पूछे गए उनको लेकर के याद रखना है कि वृद्धि का जो आरंभ होता है तो माँ के गर्भ से ही वृद्धि आरंभ हो जाती है और एक निश्चित आयु तक चलती है। याद रखेंगे, यानी कि वृद्धि का आरंभ गर्भ से होता है माँ के से और एक निश्चित आयु तक सीमित हो जाती है। जो सेकंड इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि वृद्धि जो है विकास का एक चरण है और हर एक एग्जाम में पूछा गया है, याद रखेंगे। वृद्धि जो होती है वो शारीरिक होती है। वृद्धि का जो अर्थ होता है वो या एक वृद्धि एक संकुचित या सीमित अवधारणा रखती है। वृद्धि गुणात्मक होती है, ध्यान रखना है। सीधे के सीधे प्रश्न में जो बने हुए उनको आपको याद रख लेना है इनको, और आपके आने वाले प्रश्नों में जो बनेंगे वह यहीं से बनेंगे। वृद्धि का कोई निश्चित क्रम नहीं होता है, याद रखेंगे। जिस तरह विकास का क्रम होता है, लेकिन वृद्धि का कोई निश्चित क्रम नहीं होता है। वृद्धि के जो परिवर्तन होते हैं वो विवृद्धि के सूचक होते हैं। अभिवृद्धि का स्वरूप जो होता है बाह्य होता है, यानी कि इसे बाह्य रूप से देखा जा सकता है, अनुभव किया जा सकता है। अभिवृद्धि लक्ष्य रहित होती है, यानी कि वृद्धि का कोई लक्ष्य नहीं होता है। अभिवृद्धि का संबंध संरचनात्मक पक्ष से होता है, ध्यान रखेंगे। तो यहाँ से जितने भी अब तक एग्जाम में जो प्रश्न बने हैं उनके सबसे महत्वपूर्ण फैक्चुअल तथ्य आपको प्रोवाइड किए जा चुके हैं। आशा करते हैं टुडे की वीडियो आपको पसंद आई है। वीडियो पसंद है तो मोर देन लाइक और शेयर करेंगे, और साइकोलॉजी को सरल तरीके से ट्रिक के माध्यम से पढ़ने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।